हाँ जी, हेलो, नमस्कार, welcome to this new video. So आज की वीडियो का टॉपिक मेजरली होने वाला है कि क्या PhD जो है वो जॉब की गारंटी देती है, यानी अगर आपने PhD कर ली सो उससे क्या होगा, क्या फ़ायदा होगा, नौकरी मिल जाएगी, परमानेंट मिल जाएगी, सरकारी नौकरी मिल जाएगी या प्राइवेट में तो मिल ही जाएगी, क्या सिनेरियो रहता है उसके अराउंड जो है वो आज का वीडियो हमारा होने वाला है। तो देखो जी, PhD जो है वो, और स्पेसिफिकली अगर आप JRF के साथ कर रहे हो तो हाँ, पाँच साल फाइनेंसेस की गारंटी वो आपको दे रही है कि पाँच साल आपको JRF and दो साल JRF then तीन साल SRF मिल रहा है। इसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, जिसने वो वीडियो नहीं देखी है वो वीडियो चेक कर सकते हैं कि JRF का अमाउंट क्या होता है, कितने टाइम तक मिलता है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, जो भी आपकी JRF से रिलेटेड क्वेरीज हैं। ओके, अब बात आती है कि फिर कर क्यों रहे हैं, it's like, uh, JRF मिल रहा है, चलो पाँच साल की गारंटी होगी, और क्या इस और क्या जो है वो आपको PhD प्रोवाइड करती है। सो PhD जी, अगर आप एक वर्ड में सुनने के लिए बैठे हैं कि हाँ या ना में बताओ, PhD जॉब की गारंटी दे रही है, नहीं दे रही है, PhD के बाद जॉब मिल जाएगी, नहीं मिल जाएगी, सो आंसर है जी नो, नहीं, कोई ऐसी गारंटी नहीं है। बट फिर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि PhD आपको एलिजिबिलिटी देती है, यानी कि आप जब PhD कर रहे हो, कर ली है आपने, सो वो जो API score होता है ना, यानी कि जब आप कहीं वैकेंसीज निकली हैं डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में और वो यूनिवर्सिटी वाले बोल रहे हैं कि हम API score के बेसिस पे सिर्फ इंटरव्यू लेंगे और हम जो है वो एंट्रेंस नहीं ले रहे हैं, टेस्ट नहीं ले रहे हैं आपकी वैकेंसी के लिए। सो उस सिनेरियो में PhD अगर आपने कर रखी है, कर भी रखी है इन the sense आपका प्रॉपर वाइवा हो गया, आपके हाथ में सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो उस सिनेरियो में आपको जो है वो पंद्रह से तीस तक, वो यूनिवर्सिटी वाइज वेरी कर सकता है बहुत बार, अदरवाइज यूजीसी की बात करें तो हमें तीस नंबर बेसिकली सीधे सीधे PhD के मिलते हैं कि अगर आपने PhD कर रखी है तो तीस नंबर मिल गए आपको, अदरवाइज नहीं मिले। सो ये एक सबसे बड़ा मेजर पॉइंट होता है PhD के लिए, because और प्लस अगर आपने बिना PhD के भी आप नौकरी लग गए तो एक पॉइंट पे जाके जब आप एक बार असिस्टेंट प्रोफेसर तो लग गए, लेकिन अब आपको एसोसिएट प्रोफेसर बनना है या प्रोफेसर बनना है तो आपको एलिजिबिलिटी में अगेन PhD की ज़रूरत पड़ेगी। सो PhD आपको जॉब की गारंटी नहीं दे रही है, जॉब तो ऑब्वियसली आपके एफर्ट से, किस्मत से <laughs> वैकेंसीज निकल रही हैं, नहीं निकल रही हैं, बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेंगी चीज़ें। बट PhD एक तो आप अगर JRF के साथ कर रहे हैं तो पाँच साल तक आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आपको टाइम मिल रहा है कि आप सोच सकते हो आपने क्या करना है, क्या चीज़ें हैं, फर्दर क्या प्लानिंग करनी है, किस तरीके से आप जो है अपने करियर को आगे लेके जाना चाह रहे हो। सो वो चीज़ आपके पास टाइम होता है वो चीज़ को सोचने के लिए। दूसरा, ये आपको एलिजिबिलिटी दे देती है कि आप जब API score calculate होगा सो PhD की वजह से ऑब्वियसली आप पॉइंट मतलब आगे ही रहेंगे थोड़ा सा, डायरेक्ट डायरेक्ट थर्टी मार्क्स बहुत मैटर करते हैं भाई। अगर आपने बाकी सारे सब्जेक्ट में, मतलब बाकी सारे सब्जेक्ट्स इन द सेंस, पहले आपने बीएससी की, एमएससी की या बीए किया, एमए किया, सो वो चीज़ों में भी अगर आपने फुल फुल एट्टी से अबव मार्क्स ले रखे हैं और आपका स्कोर जो है वो हाईएस्ट बन रहा है, तो PhD का स्कोर जब तक नहीं लगाएंगे आप थर्टी, तब तक तो कोई चीज़ हो ही नहीं पाएगी ना। एक एक मार्क्स पे आजकल लोग बैठे होते हैं बहुत सारे, सो कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा होता है। तो PhD आपको एलिजिबिलिटी प्रोवाइड करती है। और आजकल तो आप देखेंगे कि चाहे आप जेआरएफ करके करो या बिना जेआरएफ के करो या प्राइवेट से करो, लोग PhD की डिग्री लेके बैठे हैं, ठीक है। सो वो एलिजिबिलिटी लाइन में भी बहुत लंबी लाइन है ऑलरेडी कि PhD वाले भी बहुत सारे हैं, ठीक है, जिन्होंने PhD कर रखी है। सो मेजर पॉइंट ये हो जाता है कि ये आपको गारंटी नहीं दे रही है जॉब की, लेकिन जॉब की तरफ एक कदम आगे बढ़ने में हेल्प कर रही है आपकी, ठीक है। सो यही एक मेजर पॉइंट इसका रहेगा। अदरवाइज आपके पास पाँच साल तो आपको मिल ही जाते हैं, आप आराम से सोच सकते हैं, चीज़ों को एनालाइज कर सकते हैं कि आपको किस साइड जो है वो आगे बढ़ना है। और बहुत सारे लोग तो सिर्फ PhD जो है वो जेआरएफ के चक्कर में ही कर रहे होते हैं, कोई इंटरेस्ट उनका होता नहीं है, but they are also eligible, <laughs> ठीक है। सो, uh, आपको जॉब दिलवाएगा आपका पैशन कि आपने पढ़ी हैं चीज़ें, PhD के चक्कर में आपने पढ़ना नहीं छोड़ा है। जो नेट का सिलेबस है वो पढ़ना अगर आपने छोड़ दिया तो जहां एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पे आपकी वैकेंसीज निकलेंगी वहां गड़बड़ हो जाएगी, वापस से एक गैप आ जाएगा आपके पास। सो वो गैप नहीं आने देना है, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहना है, वो एक मेजर पॉइंट है। और साथ साथ PhD आपको करनी है। अगर आप सिर्फ phd phd पे फोकस करेंगे और सोचेंगे कि PhD की वजह से ही सब कुछ हो जाएगा, सो वो चीज़ नहीं हो पाएगी जी, because PhD तो आपको करनी ही है, उसके साथ साथ आपको क्या काम करना है कि आपको अपने सब्जेक्ट पे पकड़ बना के रखनी है, सब्जेक्ट के टच में रहना है। जिस दिन आपका सब्जेक्ट आपसे छूट गया ना, चाहे वो महीने के लिए छूट गया, दो महीने के लिए छूट गया, और अगर आप PhD के टाइम तक आपने सारा ही छोड़ दिया कि आपको चार पाँच साल हो गए और अब आपने PhD PhD चल रही थी, ऐश चल रही थी, फेलोशिप मिल रही थी, ठीक है, सो वो सारी चीज़ों में अगर आप चले गए बहुत ज़्यादा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि फिर आपको अपना ही सब्जेक्ट जो है वो दुश्मन लगने लग जाएगा, आपको डर लगने लग जाएगा अपने सब्जेक्ट से कि आप उससे दूर होते हुए चले जाएंगे, ठीक है। सो वो चीज़ ना हो इसलिए, और आप एस्केप जोन में ना जाएं, बचाव वाले जोन में, कि आप फिर अपने आप को एक्सक्यूजेस देने लग जाएं सब्जेक्ट ना पढ़ने के, सो वो सिचुएशन ना आए इसलिए PhD तो कीजिए बट साथ साथ पढ़ते रहिए और अपने पैशन के साथ जो है वो कोशिश कीजिए। जब आप मेहनत करते हैं और कोशिश करते हैं तो किस्मत भी कहीं ना कहीं तो कभी ना कभी तो साथ दे ही गी, ठीक है। सो रुकना नहीं है, बस चलते रहना है, बाकी तो संभाल लेंगे, ऊपर वाला बैठा है वाली सिचुएशन की डेस्टिनी है ही, सो वो चीज़ें संभल जाएंगी, बट आपके हाथ में मेहनत है, सो वो करना मत छोड़िए। एंड uh, ये चीज़ की क्लैरिटी दिमाग में रखिए कि PhD is not equal to job, but PhD is equal is equal to eligibility. Okay, so eligible अपने आप को रखिए, अपने आप को कैपेबल रखिए, डिजर्विंग रखिए, ताकि जब आप नौकरी लगें तो कोई ऐसा ना हो कि साथ वाला कैंडिडेट या जो है आपकी क्लासमेट्स या बाकी लोग ये बोलें कि यार ये भी लग गए, पता नहीं कैसे लग गए। तो वो सिचुएशन ना आए, उनके दिमाग में ये आना चाहिए कि यार ये डिजर्विंग थे, ठीक है, पढ़ता था इंसान या पढ़ती थी, मेहनत कर रहे थे, सो लगना लाजमी था, ठीक है। सो वो चीज़ आनी चाहिए। एंड ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहिए और अपने आप को एलिजिबिलिटी जो है उसमें लाइन में थोड़ा सा लाइन में खड़े होने लायक तो डेफिनेटली PhD आपको बना देगी और लाइफ में भी बहुत कुछ सिखा देगी। तो वैसे बहुत सारे फ़ायदे हैं, but is PhD is definitely not equal to job, ये बात हमेशा याद रखिए, ठीक है। सो आई होप आपको समझ आ गया हो चीज़ों के बारे में। And this was all about today. Thank you so much for watching. Be happy, keep smiling. मिलते हैं आपकी क्वेरी के साथ किसी और वीडियो में। Thank you so much for watching.